जाति समीकरण भावी रहेगा, लेकिन विकास पे ऊपर भारी नहीं रहेगा।
जातीय समीकरण चूँकि हमारा ग्रामीण परिवेश ऐसा है कि उसमें कहीं ना कहीं इस माहौल की जरूर कोई ना कोई असर जरूर दिखाई पड़ेगा।
हम आपको जब भी लोकसभा सीट के बारे में बताते हैं तो आपको इतिहास बताते हैं, लेकिन हम आज जिस सीट के बारे में बताने जा रहे हैं उसका इतिहास बहुत दिलचस्प है। तो आज शुरुआत जो है वो इतिहास से करेंगे। दरअसल बात करने जा रहे हैं उस सीट की जहां से एक प्रधानमंत्री सांसद रहा और आगे चलकर ये सीट जातीय समीकरण में फंस गई और अब भी इस सीट से एक मंत्री है केंद्र में। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं Fatehpur सीट की, जहां से कभी सांसद बने वीपी सिंह, जो देश के प्रधानमंत्री भी रहे और उसके बाद एक बार और वो वहां से सांसद चुने गए, लेकिन 2.5 साल बाद उन्होंने अपना कार्यकाल छोड़ दिया। लेकिन अब इस सीट से Sadhvi Niranjan Jyoti सांसद हैं, जो केंद्रीय मंत्री हैं, वो ग्रामीण विकास मंत्री, इसके अलावा उनके पास कई और प्रभार है। लेकिन इस सीट पर क्या होने जा रहा है? क्या इस सीट पर कुछ समीकरण बदलने जा रहे हैं? क्या ये सीट इस बार फंसने जा रही है बीजेपी के लिए या बीजेपी से जीत जाएगी? क्या एक अनुमान है वो हम आपको बताने जा रहे हैं Kaun Jeetega UP में। जैसा आपने शुरुआत किया इतिहास से, तो इतिहास में एक और खास बात है, ये सीट जो है वो हमेशा जाति समीकरण में फंसी रही है। अगर आप देखेंगे तो दो जातियों का यहाँ पर अच्छा खासा वर्चस्व रहा है। लगभग पिछले 29 सालों से यहाँ पर या तो कोई कुर्मी या तो कोई निषाद ही चुनाव जीतता रहा है। अगर आप पिछले 4 बार का इतिहास देखेंगे तब भी आपको कुछ ऐसा ही नजर आएगा। पिछले 4 चुनाव की बात करें तो 2019 में यहाँ से निरंजन ज्योति चुनाव जीती थी, 2014 में भी वो बीजेपी से चुनाव जीती थी, 2009 में यहाँ से राकेश सचान चुनाव जीते थे जो कुर्मी है। इसके अलावा 2004 में यहाँ से महेंद्र निषाद बसपा से चुनाव जीते थे। इतिहास की माने तो आप यहाँ देखेंगे कि एक तरीके से कुर्मी और निषाद का तो वही है, लेकिन समाजवादी पार्टी जो है वो एक बार ही यहाँ पर चुनाव जीती है और वो भी वो 2009 में, जब यहाँ से राकेश सचान समाजवादी पार्टी के टिकट से चुनाव जीते थे। खास बात यह है कि अब वो राकेश सचान बीजेपी में है और मंत्री हैं, यानी कि सपा के पास यहाँ कुछ बचा नहीं है। बचा क्या है? बचा है जाति समीकरण और उसमें तोड़फोड़। अब हम ये क्यों कह रहे हैं जाति समीकरण में तोड़फोड़? क्योंकि Fatehpur में 2022 के विधानसभा चुनाव में समाजवादी पार्टी ने ऐसा प्रदर्शन किया जो कहीं ना कहीं बीजेपी के लिए मुश्किलें खड़ी कर सकती है। दरअसल यहाँ पर 6 विधानसभा सीटें हैं, जिनमें से 3 विधानसभा सीट जो है वो समाजवादी पार्टी जीती, जबकि बीजेपी के खाते में 2 और उसकी एक सहयोगी जो है अपना दल सोनेलाल यानी कि अनुप्रिया पटेल की पार्टी के खाते में 1 सीट गई। अनुप्रिया पटेल की पार्टी कुर्मी बाहु, मतलब एक कह सकते हैं कुर्मियों की पॉलिटिक्स करती रही है और अच्छा खासा प्रभाव है, तो ऐसे में वहां से चुनाव जीत गई। दरअसल अखिलेश यादव पिछले कुछ समय से पिछड़े और दलितों की बात कर रहे हैं और अगर आप ये सीट देखेंगे तो यहाँ पर पिछड़ों की संख्या सबसे ज्यादा है और उसके बाद दलित बाहुल्य सीट है और उसमें से भी पासवान जो आजकल समाजवादी पार्टी के साथ हो गए हैं क्योंकि उनके पास आ चुके हैं इंद्रजीत सरोज। क्या है जाति समीकरण वो समझाते हैं और फिर हम क्यों कह रहे हैं कि अगर इसमें तोड़फोड़ होगी तो बीजेपी फंस सकती है, वो भी समझाते हैं। पहले जानिए कि सीट पर कौन सी जाति कितनी संख्या में है। तो एक अनुमान के मुताबिक इस सीट पर ज्यादा संख्या पिछड़े समुदाय की है जो करीबन 52% है, दलित करीब 30% है। अब पिछड़ों में भी कुर्मी और निषाद लोध ये बाहुल्य है। वहीं अगर आप दलितों की बात करेंगे तो उसमें जाट और पासवानों की संख्या अच्छी खासी है। मुसलमान करीब 8% बताए जाते हैं और जो सामान्य जाति के लोग हैं वो 10% बताए जाते हैं। और ये जो आंकड़े हैं ये अनुमान के मुताबिक हैं। तो अगर आप देखेंगे तो कुर्मी वोटों में समाजवादी पार्टी ने अच्छी खासी सेंधमारी की है। इसके अलावा दलित जब से चंद्रशेखर आजाद उनके साथ आए और साथ ही साथ रंजीत सरोज आए हैं तो एक समीकरण बनता है। लेकिन अगर कुर्मी निषाद, जो कि निषाद पार्टी जो है वो बीजेपी के गठबंधन में है, तो ऐसे में अगर कुर्मी निषाद एक साथ इकट्ठा हो जाते हैं, क्योंकि राकेश सचान के बाद यहाँ पर कोई बड़ा कुर्मी चेहरा समाजवादी पार्टी के पास दिखता नहीं है, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं बीजेपी प्लस में दिखती है। लेकिन बड़ा सवाल यह है कि क्या जाति समीकरण चलेंगे या विकास चलेगा, ये जानने के लिए हमने बात की यहाँ के स्थानीय पत्रकारों से। सुनिए वो क्या कह रहे हैं।
जातिगत और विकास दोनों रहेंगे, लेकिन उस पर मुद्दे भारी रहेंगे। यहाँ का जो विकास का मुद्दा है वो भारी रहेगा, क्योंकि अति पिछड़े जनपद में मुद्दा, कई ऐसे मुद्दे हैं जो लंबे समय से जिनका इंतजार है और लोगों में ये भी उम्मीद है कि ये पूरे हों, और अगर उन मुद्दे पूरे नहीं हुए तो फिर आगे चल के दिक्कतें होंगी और राजनीतिक दल फिर कहीं ना कहीं प्रभावित होंगे।
हम इसको पूरी तरह से नहीं नकार सकते कि जातीय समीकरण नहीं रहेंगे, इसका असर तो रहेगा ही, लेकिन विकास का मुद्दा ज़्यादा प्रभावी रहेगा, मेरा यही मानना है। लेकिन दलों के प्रत्याशियों के नाम सामने आने के बाद इसमें काफ़ी कुछ आकलन किया जा सकता है। अभी हमारी समझ से बड़ी जल्दबाजी भी होगी, लेकिन जो आपका सवाल है इस पर तो यही कहा जा सकता है कि दोनों मुद्दे कहीं ना कहीं से प्रभावी रहेंगे। जातीय समीकरण चूँकि हमारा ग्रामीण परिवेश ऐसा है कि उसमें कहीं ना कहीं इस माहौल की ज़रूर कोई ना कोई असर ज़रूर दिखाई पड़ेगा।
तो पत्रकारों की माने कि भाई साहब आप विकास तो भारी पड़ेगा, लेकिन जाति है तो जाति दिखेगी, जाति समीकरण दिखेंगे। ऐसे में अगर जाति समीकरण का तुक्का फिट बैठता है तो Sadhvi Niranjan Jyoti के लिए सीट थोड़ी मुश्किल हो सकती है। हालांकि जो समीकरण है वो अभी बीजेपी के फेवर में है और साध्वी के लिए इस बार चुनाव, तीसरी बार अगर वो चुनाव लड़ती हैं तो आसान हो सकता है, बशर्ते जो समीकरण में है उसमें उलटफेर ना हो। फिलहाल ये रही बात Fatehpur की, लेकिन अगर आप अपनी सीट के बारे में जानना चाहते हैं तो आपको जाना होगा Kaun Jeetega UP लोकसभा इलेक्शन की प्लेलिस्ट में, और यहाँ पर आपको मिलेगा अपनी सीट की जानकारी। साथ ही साथ आपको ये भी पता चलेगा कि आपके इलाके में लोग क्या सोच रहे हैं, यानी कि लोग किसका माहौल बता रहे हैं, ये भी हम उस प्लेलिस्ट में आपको बता रहे हैं। ये स्टोरी आपके लिए भेजी थी Fatehpur से हमारे सहयोगी नितेश श्रीवास्तव ने, प्रस्तुत किया है मैंने रजत ने और कैमरे के पीछे दीक्षा। देखते रहिए UP Tak। नमस्कार।